नमस्कार, जय हिंद। सामाजिक विज्ञान कक्षा आठ का सोलहवां अध्याय, राष्ट्रीय सुरक्षा एवं आंतरिक सुरक्षा पार्ट वन। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। प्रारंभ करते हैं फैक्ट टू फैक्ट। और एक ज़रूरी सूचना दूंगा वीडियो के आखिर में, तो आखिर में ज़रूर सुनना उस सूचना को। प्रारंभ करते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा एवं आंतरिक सुरक्षा पार्ट वन। इस अध्याय का जो किताब के अंदर पहला पन्ना है उसके अंदर जो जो फैक्ट बातें थी उनका संकलन किया है यहाँ पर। एक अवधारणा के अनुसार किसी राष्ट्र के निर्माण में यह चार तत्व अनिवार्यतः शामिल होते हैं। तो इन चारों तत्वों को लेकर है जो वैकल्पिक प्रश्न है जो बनाया जा सकता है। कौन कौन से तत्व है जो राष्ट्र के निर्माण में अनिवार्य रूप से शामिल होते हैं? भूमि हो गई, जनसंख्या, संप्रभुता और सरकार। इनकी कंपलसरी भूमिका रहती है किसी भी राष्ट्र के निर्माण में। राष्ट्रीय सुरक्षा की बात करते हैं अब। इसको हम दो प्रकार से देखते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा को। पहला बाह्य सुरक्षा और दूसरा आंतरिक सुरक्षा। सबसे पहले बाह्य सुरक्षा को विस्तृत रूप से जानते हैं। तो बाह्य सुरक्षा से आशय देश की सीमाओं की सुरक्षा से है, बाहर की, बॉर्डर की। प्रथम सुरक्षा पंक्ति के रूप में देश की सेना शत्रु से मुकाबला कर उसे परास्त करती है, देश की जो सेना है। और जब युद्ध नहीं होता है और शांतिकाल होता है तब सेनाएं सीमा से कुछ दूर रहती है। उस समय दूसरी सुरक्षा पंक्ति, जो दूसरी सेनाएं हैं, सीमा सुरक्षा बल हो गया, तटरक्षक बल, भारत तिब्बत सीमा पुलिस, आईटीबीपी और अन्य सुरक्षा बल देश की सीमाओं पर गश्त करते हुए निगरानी करते हैं। अब देखिए सेनाओं से जुड़े हुए जो फैक्ट हैं, अगले पन्ने के अंदर देखा तो सारी बातें जो महत्वपूर्ण है, कहीं से भी कुछ भी प्रश्न है जो पूछा जा सकता है। भारतीय सेना, तो भारतीय सेना के कितने अंग हैं? तीन अंग हैं। थल सेना जिसे आर्मी कहा जाता है, आर्मी कहलाती है, जमीन पर युद्ध करती है, थल सेना जमीन पर युद्ध करती है। जल सेना यानी कि नेवी समुद्री सीमाओं पर युद्ध करती है। थल सेना जमीन पर यानी कि आर्मी, जल सेना नेवी समुद्री सीमाओं पर युद्ध करती है। और तीसरी वायु सेना यानी कि एयरफोर्स आकाशीय सीमाओं की निगरानी करती है ये, और युद्ध में आकाश मार्ग से शत्रु के आक्रमण का मुकाबला कर थल सेना और जल सेना की मदद करती है। तीनों सेनाओं के अपने अपने सेना अध्यक्ष होते हैं। भारतीय सेना केंद्र सरकार के नियंत्रण में कार्य करती है, ध्यान रखना, भारतीय सेना सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में वर्क जो करती है। और भारत का राष्ट्रपति जो होता है वो तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है, ध्यान रखना, तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति।
ये अलग अलग लोगो हैं। थल सेना का ये रहा, जल सेना का ये और वायु सेना का इस प्रकार से। आगे बात करते हैं। भारतीय सेना उच्च प्रशिक्षित है तथा परमाणु हथियार और शक्तिशाली आधुनिकतम हथियारों से युक्त विश्व की एक अनुशासित और शक्तिशाली सेना है। भारतीय सेना ने, यहाँ से प्रश्न बन सकता है, भारतीय सेना ने सन उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ निन्यानवे में दुश्मन के आक्रमणों का मुंह तोड़ जवाब देकर दुश्मन के दांत है जो खट्टे कर दिए थे। वर्ल्ड वाइड लेवल पर विश्व के अनेक युद्धग्रस्त देशों में युद्धों को रोकने के लिए भारतीय सेना ने संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वावधान में शांति सेना के रूप में कार्य करते हुए विश्व में शांति की स्थापना में भी अपना योगदान दिया है। तूफान हो, बाढ़ हो, भूकंप हो, दंगे हो आदि विपत्तियों के समय सेना नागरिक प्रशासन की भी मदद है जो करती है। और प्रथम परमवीर चक्र किसे मिला था? मेजर सोमनाथ शर्मा को उन्नीस सौ सैंतालीस। मेजर सोमनाथ शर्मा प्रथम परमवीर चक्र प्राप्त करता है। आगे बढ़ते हैं। भारत के सुरक्षा कवच, जो बाह्य सुरक्षा के अंतर्गत जो सुरक्षा में एक कवच के रूप में है, वो कौन-कौन से हथियार हैं वो देखिए। सुखोई थर्टी एम के आई, अभी तो राफेल वगैरह और भी आगे। सुखोई थर्टी एम के आई जो पुस्तक में दिए गए हैं वो देखते हैं। यह भारत की आवश्यकता के अनुरूप रूस में निर्मित दो शक्तिशाली इंजन वाला लड़ाकू विमान है। इस पर ब्रह्मोस एवं निर्भय जैसी क्रूज मिसाइलें लगाई जा सकती है। इस पर दो ये मिसाइलें लगाई जा सकती है। ये प्रतिकूल मौसम में भी उड़ान भर सकता है। कौन सा? Sukhoi thirty M K I. BrahMos missile के बारे में जानते हैं। ब्रह्मोस मिसाइल, इसका निर्माण रूस एवं भारत के संयुक्त उपक्रम द्वारा किया गया। तो ये रूस और भारत दोनों ने मिलकर बनाई है ब्रह्मोस मिसाइल। इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर है। ये ज़मीन, समुद्र, उपसमुद्र और आकाश से समुद्र और ज़मीन पर स्थित लक्ष्य पर हमला करने में सक्षम है, कैपेबल है। यह मिसाइल पहाड़ी क्षेत्रों में छिपे, पीछे छिपे लक्ष्य पर भी निशाना लगाने में कैपेबल है, सक्षम है। I N S Vikramaditya को देखते हैं। ये भारत का विशाल क्षेत्रफल वाला विमान वाहक युद्धपोत है। विमान वाहक युद्धपोत है ये। इसका क्षेत्रफल तीन फुटबॉल मैदान के बराबर है। देख लो कितना बड़ा, तीन, एक फुटबॉल का मैदान कितना बड़ा, तीन फुटबॉल मैदान जितना बड़ा है। ये मिग ट्वेंटी नाइन जैसे कुल चौबीस विमानों को ले जाने में सक्षम है। एक साथ चौबीस विमान।
इस पर विमान पट्टी भी मौजूद है। विमान को लैंड करवाने के लिए, उतारने के लिए विमान पट्टी भी मौजूद है, आईएनएस विक्रमादित्य। आगे बात करते हैं T ninety S Bhishma tank. देख, देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पे ये टैंक है और ये विमान वाहक पोत विक्रमादित्य। तो T ninety S Bhishma tank, इसमें पाँच किलोमीटर के दायरे में प्रहार किया जा सकता है। इससे इस टैंक पर किसी भी प्रकार के रासायनिक, जैविक और रेडियो एक्टिव हमले का कोई असर नहीं होता है। इसके अंदर बैठ इसके अंदर बैठकर इसे रिमोट से भी नियंत्रित किया जा सकता है। इसका डिज़ाइन इस प्रकार का है, इस तरह का है कि हमला होने पर बम इस टैंक से टकराकर कमज़ोर पड़ जाता है, वीक हो जाता है बम, अगर कोई इस पर हमला करे तो। तथा उसे निकलने वाले विकिरण टैंक के अंदर बैठे जवानों को हानि नहीं पहुंचा सकते। इसके बाद में देखते हैं आईएनएस चक्र दो। यह एक परमाणु संयंत्र युक्त पनडुब्बी है पनडुब्बी है पानी के अंदर वाली, जो पानी के भीतर 600 मीटर गहराई पर रह सकती है। यह लगातार तीन माह तक समुद्र के अंदर रह सकती है। अब इसके बाद में हम बात करते हैं आंतरिक सुरक्षा की। आंतरिक सुरक्षा में देखिए तो परंपरागत रूप से किसी भी राष्ट्र की सुरक्षा को बाह्य एवं आंतरिक सुरक्षा के दो रूपों में विभाजित किया जाता है। जो बाहरी सुरक्षा का संबंध है वो भौगोलिक सीमाओं की सुरक्षा से है। जो विदेश नीति से जुड़ा हुआ मामला है यह रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है। जो बाह्य सुरक्षा का मामला वो रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है। आंतरिक सुरक्षा का संबंध राष्ट्र की घरेलू नीति से है, जिसमें कानूनी व्यवस्था बनाए रखना होता है। देश की आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने की जिम्मेदारी राज्य सरकारों की होती है, जिसके लिए पुलिस होता है, होमगार्ड होते हैं, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों को तैनात है जो किया जाता है। भारत एक विशाल राष्ट्र जिसमें अलग अलग धर्म, जाति, भाषा, विचारधारा के लोग निवास करते हैं। सांस्कृतिक विविधता के कारण, विभिन्नताओं के कारण कई बार व्यक्तियों के मध्य आपसी मनमुटाव हो जाता है। उसी को शांत करने के लिए, शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए जो होमगार्ड पुलिस है, जो केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों का प्रयोग है जो किया जाता है। तो आज की इस कक्षा के अंदर हमने बाह्य सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा के बारे में देखा, कौन-कौन से हथियार हैं जो सुरक्षा में सहायक है उनको देखा। और जो इम्पोर्टेंट बात बतानी थी वो ये थी कि सुबह आपने संस्कृत की कक्षा देखी, सर हैं जो अपने मित्र हैं, बेसिक लेवल से आपको अच्छे लेवल तक बिल्कुल आसान भाषा में एक एक चीज़ समझा रहे हैं और आगे भी सारे टॉपिक है जो समझाएंगे। तो आपको सहयोग इतना करना है, हम प्रयास करें आपको श्रेष्ठ मैटर देने का, आपको सहयोग करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और संस्कृत की कक्षा जो है एक दिन छोड़ के एक दिन सुबह दस ग्यारह बजे अपलोड हो जाएगी। ये इसलिए कर रहे हैं हम, और शाम को अपनी sst की चलेगी ही चलेगी। ये इसलिए करेंगे जैसे कि आज स्वर व्यंजन उच्चारण स्थानों की कक्षा हुई, उसी वीडियो को आप कल देखिए। रोजाना एक डेढ़ घंटे संस्कृत को दीजिए, एक डेढ़ घंटे हिंदी को, और फिर sst वगैरह जो आप तो उस संस्कृत को कंप्लीट करवाया जा रहा है, तो उसी वीडियो का आप कल और देखिए तो अच्छे से रिवीजन हो जाएगा, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आज देखा वीडियो आपने और उसी को कल देख लिया, और परसों आपको वीडियो मिल जाएगा नया संस्कृत का, फिर अगले दिन देख लिया, फिर आपको नया मिल जाएगा। इस प्रकार से अपने सारे टॉपिक है जो क्लियर हो जाएंगे और आपका साथ साथ है जो हर एक दिन छोड़ के एक दिन रिवीजन भी होता रहेगा। ये हमारी योजना है और बाकी आप कमेंट करके सुझाव दे सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि और मित्र भी जुड़कर लाभ ले सके। जय हिंद।